बच्चों, आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक त्रिकोणमिति Trigonometry की शुरुआत करेंगे। क्लास टेंथ से इसकी शुरुआत हो जाती है और इलेवंथ और ट्वेल्थ के हिसाब से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में हम त्रिकोणमिति के सामान्य परिचय हम पढ़ेंगे। त्रिकोणमिति के अनुपात सबसे पहले आता है त्रिकोणमितीय अनुपात। तो त्रिकोणमितीय अनुपात समझने से पहले समकोण त्रिभुज, जैसा कि आप जानते हो समकोण त्रिभुज किसे बोलते हैं कि ऐसा त्रिभुज जिसका एक कोण क्या हो, समकोण हो, वो क्या कहलाता है, समकोण त्रिभुज कहलाता है। समकोण त्रिभुज में तीन भुजाएं होती है, ये क्या कहलाता है, लंब, ये आधार और ये क्या होता है, कर्ण होता है। सबसे बड़ी भुजा समकोण त्रिभुज में क्या होती है, कर्ण होती है। और सबसे बड़ी भुजा के सामने का कोण ही क्या होता है, सबसे बड़ा कोण होता है, ठीक है, नब्बे डिग्री का होता है, समकोण होता है, ठीक है। सम त्रिकोणमितीय अनुपात, तो समकोण त्रिभुज की जब भुजाओं को अनुपात के रूप में लिखा जाता है तो हमें छह प्रकार के अनुपात प्राप्त होते हैं त्रिकोणमिति के अंतर्गत। वो छह प्रकार आपको याद रखना है। सबसे पहला इसका होता है साइन थीटा, यानी कि ये थीटा जो है, जैसे समकोण ये है, तो ये अगर हम सामने वाला कोण अगर ये वाला ले रहे हैं समकोण थीटा, ठीक है, सामने वाला अगर हम ये कोण लेते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, थीटा मान लिया, जैसे समकोण के जस्ट सामने वाला न्यून कोण ले लिया हमने थीटा, तो ये पहला अनुपात जैसे साइन थीटा, फिर दूसरा होता है कोस थीटा, तीसरा होता है टेन थीटा, ठीक है, फिर चौथा होता है कोसेक थीटा, सेक थीटा और कोट थीटा। ये क्रम आपको याद रखना है। छह त्रिकोणमितीय अनुपात होते हैं, जिस क्रम से आपको याद रखना है कि पहले होता है sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta और कोट थीटा। अब ये जो छह थीटा है इनको हम भुजाओं के रूप में, अनुपात के रूप में लिखेंगे हम। ये समकोण त्रिभुज की भुजाओं के अनुपात में लिखना है हमें। तो देखो सबसे पहले जो फर्स्ट तीनों है साइन, कोस, टेन, फिर लास्ट तीन कौन से, कोसेक, सेक और कोट। ये क्रम आपको अगर याद रहेगा तो बहुत ही आसान है इनको अनुपात को याद रखना। एक ट्रिक होती है इसकी कि साइन, कोस, टेन तीनों के अनुपात को याद रखने के लिए लाल बटे कक्का का यूज कर लो, क्या, लाल बटे कक्का, और लास्ट तीनों का यूज करने के लिए उसी को उल्टा कर दो, ठीक है। जैसे फर्स्ट तीनों का है तो लाल बटे कक्का लिखेंगे और लास्ट तीनों का लिखना है तो कक्का बटे लाल, ठीक है। अब इनको अनुपात के रूप में कैसे लिखेंगे, एल का मतलब है लंब, ए का मतलब है आधार और के का मतलब है कर्ण, ठीक है। तो सबसे पहला जो अनुपात आ रहा है साइन थीटा, तो साइन थीटा का क्या आ रहा है, एल बटे के आ रहा है, यानी एल का मतलब होता है लंब। यहाँ से फर्स्ट देखना है, ये फर्स्ट नंबर का है, ये सेकंड नंबर है और ये थर्ड नंबर है, ठीक है। इसी प्रकार ये उसको उल्टा कर दिया हमने, लाल बटे कक्का था, कक्का को ऊपर लिख दिया, लाल को नीचे लिख दिया, तो ये क्या हो जाएगा, चौथे नंबर का ये हो जाएगा, पांचवें नंबर का ये हो जाएगा और छठे नंबर का ये हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या जाएगा, सबसे पहला जो आपको याद रखना है, क्रम आपको याद रखना है इसका, साइन थीटा आता है तो साइन थीटा क्या हो जाएगा, लंब बटे कर्ण, तो ये लंब बटे कर्ण, ठीक है। दूसरा क्या जाएगा, ए बटे क्या आ रहा, ए का मतलब क्या होता है, आधार, आधार बटे कर्ण, या आधार बटे कर्ण, ठीक है। फिर उसके बाद क्या जाएगा, एल बटे ए, तो एल बटे ए तो लंब बटे आधार, लंब बटे आधार, ठीक है। ये अनुपात हो गए फर्स्ट तीनों। फिर लास्ट तीनों है कोसेक है, कोसेक का क्या जाएगा, जैसे यहाँ पे मैंने बताया था कि लाल बटे कक्का को उल्टा कर लो, कक्का बटे लाल कर लो, तो फर्स्ट में क्या आ रहा है, के बटे एल आ रहा है। के का मतलब क्या होता है, कर्ण, ये कर्ण, और एल का मतलब क्या होता है, लंब, कर्ण बटे लंब। ये चौथा अनुपात हो गया। पांचवा अनुपात होता है सेक थीटा का, तो सेक थीटा क्या होगा, पांचवा क्या आ रहा, के बटे ए आ रहा, के का मतलब होता है कर्ण और ए का मतलब होता है आधार, तो यहाँ पे क्या जाएगा, कर्ण बटे आधार, ठीक है। फिर उसके बाद क्या आ रहा, कोट थीटा, लास्ट जो है कोट थीटा छठा नंबर का, तो इसमें क्या आ रहा, छठा का ए बटे एल है, तो ए का मतलब क्या होता है, आधार, आधार बटे लंब, ठीक है, आधार बटे लंब। देखो ये तो हमने क्या किया, समकोण त्रिभुज के जस्ट सामने वाला कौन सा कोण लिया हमने, ए वाला लिया। अब होता ऐसा है कि बहुत सी बार क्या होता है, ये वाला कोण नहीं देकर ये वाला देते हैं, यानी कोण के नाम से दिया जाता है, तो इसको भी हम समझ लेते हैं। जैसे आप ए के लिए देते हैं, आप सी के लिए देते हैं, सी के लिए देंगे तो लंब देखो, जब सी के लिए देते हैं तो सी के लिए जस्ट, उसकी सम्मुख भुजा क्या होती है, लंब होती है, तो कोण सी की सम्मुख भुजा कौन सी, ये है, और कोण ए की सम्मुख भुजा कौन सी है, ये। तो ये, ये विशेषकर ध्यान रखना है कि किस कोण के लिए ये अनुपात दिया जाए। यहाँ पे तो हमने थीटा मान लिया था, समकोण के सामने वाला कोण कौन सा मान लिया था, थीटा मान लिया। अगर हम साइन ए के यहाँ पे एक कोण ए के लिए दे तो ये सारे अनुपात ऐसे कैसे रहेंगे, ठीक है। अगर हमें सी के लिए देते हैं तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना है कि कौन से कोण के लिए हमने दिया हुआ है। तो अगर सी के लिए दिया है तो सम्मुख भुजा ये होगी, यानी इसका लंब ये होगा और आधार ये होगा, और अगर कोण ए के लिए दिया है तो आधार ये होगा, लंब ये होगा। तो ये ध्यान रखना है कि लंब को क्या बोला जाता है, सम्मुख भुजा, और आधार को क्या बोला जाता है, आसन्न भुजा। बाकी कर्ण कर्ण ही रहता है। तो बहुत सी बार सवालों में डिफरेंट दिया रहता है तो उसको भी हम लिख लेते हैं। ये ध्यान रखना है, लंब को क्या बोला जाता है, सम्मुख भुजा, सम्मुख भुजा, ठीक है, और आधार को क्या बोला जाता है, आसन्न भुजा। तो ये भी याद रखना है, आधार को बोला जाता है आसन्न भुजा, ठीक है। तो ये दोनों आपको याद रखना है, लंब को बोला जाता है सम्मुख भुजा और आधार को बोला जाता है आसन्न भुजा। तो इस प्रकार ये लंब बटे कर्ण, जो साइन थीटा का जो अनुपात आया लंब बटे कर्ण, तो लंब को क्या बोलते हैं, सम्मुख भुजा, तो ये सम्मुख भुजा बटे आसन्न भुजा, आसन्न भुजा, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है, आधार को बोला जाता है आसन्न भुजा, तो ये आसन्न भुजा बटे कर्ण, ठीक है, कर्ण है तो कर्ण ही रहेगा, ठीक है। यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे कर्ण था तो कर्ण ही रहेगा, यहाँ पे आसन्न भुजा नहीं लिखना है, यहाँ पे कर्ण है तो कर्ण ही रहेगा, ठीक है। लंब, लंब को क्या बोलते हैं, सम्मुख भुजा, तो सम्मुख भुजा बटे क्या हो जाएगा, आसन्न भुजा, ठीक है। फिर कोसेक का है, कोसेक का कर्ण को कर्ण ही बोलते हैं, लंब को क्या बोलते हैं, सम्मुख भुजा, ठीक है। कर्ण को कर्ण ही रहेंगे, आधार को क्या बोलेंगे, आसन्न भुजा, और यहाँ पे आधार है तो आसन्न भुजा, और लंब को क्या बोलते हैं? सम्मुख भुजा। ठीक है, इनका यूज तब करना है जब हमें अलग अलग कोण के लिए निकालना है। जैसे एक तो साइन ए का निकालना है, एक कोस ए का, कोस सी का मान निकालना है, तब हम अलग अलग यूज करने के लिए इसके करते हैं। अब यहाँ थीटा के स्थान पर अगर ए आता है तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? सम्मुख भुजा बटे कर्ण, यानी ए की सम्मुख भुजा कौन सी है? ये लंब जो है वही सम्मुख भुजा है, और आसन्न ए की आसन्न भुजा कौन सी है? जहाँ पे एक कोण ए बना हुआ है तो ये आसन्न भुजा हो जाएगी। ठीक है, अगर सी के लिए बोलते हैं तो सी के लिए डिफरेंट हो जाएगा। कोण सी के लिए सम्मुख भुजा कौन सी होगी? ये आधार, ये वाली जो सम्मुख भुजा हो जाएगी, यानी ये लंब होगा और ये क्या होगी? आसन्न भुजा, यानी ये आधार होगा, ध्यान रखना है। ठीक है, तो जिस कोण के लिए दिया जाए उस कोण के लिए, अब थीटा मैंने कॉमन मान लिया था, थीटा, थीटा ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, है ना। तो ये ध्यान रखना है कि अगर ए के लिए दिया है तो ए के लिए सम्मुख भुजा ये होगी, यानी लंब ये होगा, आधार ये होगा। ठीक है, और सी के लिए लंब ये होगा और आधार ये होगा, यानी जिस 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 कोण, जो कोण जिस भुजा के ऊपर बना हुआ वो आधार होता है, और उसके जस्ट सामने वाली भुजा क्या होती है? सम, लंब होती है, सम्मुख भुजा होती है। तो ये तो हुए त्रिकोणमितीय अनुपात। छह त्रिकोणमितीय अनुपात है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इन्हीं सी इन्हीं के ऊपर आप पूरा चैप्टर मतलब या इन्हीं के ऊपर पूरी त्रिकोणमिति आधारित है। ठीक है, अब आते हैं त्रिकोणमितीय संबंध। नेक्स्ट टॉपिक है इसका त्रिकोणमितीय संबंध। त्रिकोणमितीय संबंध के अंदर देखो, सबसे पहले जैसे हम यहाँ पे साइन है, यहाँ पे हमने पहला क्या लिखा? साइन कोस टेन, फिर कोसेक सेक और कोट लिखा। तीन मैंने इधर लिखे, तीन इधर लिखे। ये इसलिए लिखी ताकि इनसे आप संबंध आसानी से समझ सको। ये साइन थीटा है, साइन थीटा इधर क्या लिखा हमने? कोसेक थीटा, यानी इन दोनों का अगर हम आपस में गुणा करते हैं, देखो गुणा करके देखते हैं कि किसका गुणा कर रहे हैं हम, साइन थीटा का गुणा किसमें कर रहे हैं, इसके जस्ट सामने इधर चौथा वाला कौन सा लिखा हमने? कोसेक थीटा लिखा था, तो कोसेक थीटा में गुणा करते हैं। तो देखो साइन थीटा का मान क्या था? लंब बटे कर्ण था, यानी एल बटे के था, था ठीक है। और कोसेक थीटा का मान क्या था? के बटे एल था, कर्ण बटे लंब था, के बटे एल था, के बटे एल। तो देखो कर्ण से कर्ण कटेगा एक बार, लंब से लंब कटेगा एक बार, एक का गुणा एक में करेंगे कितना आएगा? एक आएगा। तो पहला संबंध क्या होता है इसमें? साइन थीटा और कोसेक थीटा दोनों का गुणनफल क्या होता है? एक होता है। तो आपको ये याद रख सकते हो कि साइन थीटा और कोसेक थीटा का संबंध मतलब कि दोनों का मल्टीप्लाई क्या होता है? एक होता है, यानी गुणा क्या होता है? एक होता है। तो जो पहला संबंध हमें प्राप्त होता है, फर्स्ट संबंध, कि sine theta into cosec theta बराबर क्या होता है? एक। इसी प्रकार दूसरा जो संबंध होता है, दूसरा संबंध क्या हो जाएगा? कोस थीटा और सेक थीटा। तो कर्ण देखो इसके कर्ण इसके बटे में है तो इसके ऊपर है, अंश में है, ठीक है, आधार इसके अंश में है तो इसके आधार इसमें इधर इसके क्या हर में है। तो कोस थीटा और सेक थीटा दोनों का गुणनफल भी क्या होता है? एक होता है। तो cos theta into sec theta, तो दोनों का गुणनफल भी क्या हो जाएगा? एक हो जाएगा, ठीक है। फिर तीसरा होता है, तीसरा क्या होता है? टेन और कोट। टेन और कोट का भी ऐसे कैसे होता है? लंब से लंब कट जाता है, आधार से आधार कट जाता है, एक आता है इसका। तो टेन थीटा और कोट थीटा दोनों का मल्टीप्लाई क्या होता है? एक होता है। तो ये ध्यान रखना है आपको, ये संबंध हो जाता है त्रिकोणमिति संबंध। पहला संबंध साइन थीटा कोसेक थीटा बराबर एक, कोस थीटा सेक थीटा बराबर एक, है ना, टेन थीटा कोट थीटा दोनों का गुणनफल क्या होता है? एक होता है। तो ये भी ऑब्जेक्टिव के हिसाब से इंपॉर्टेंट है और संबंध सवालों में भी इनका यूज होता है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। साइन थीटा और कोसेक थीटा गुणनफल एक, कोसेक कोस थीटा और सेक थीटा गुणनफल एक, और टेन थीटा और कोट थीटा गुणनफल एक। अब इन तीनों संबंधों से दो दो संबंध और निकलते हैं, ठीक है। दो दो संबंध कैसे निकलेंगे तो देखना, सबसे पहले यह समझना दो, दो मिनट कि यहाँ से दो दो और इसके संबंध निकलेंगे, ठीक है।
प्रत्येक के। तो देखो कैसे कि जैसे साइन थीटा, अगर मैं यहाँ पे साइन थीटा को यहीं पे रखता हूँ, साइन थीटा को मैंने यहाँ पे रखा तो गुणे वाली संख्या किसमें जाती है, बटे में जाती है। आपको पता है गुणे वाली संख्या को बराबर से इधर करेंगे किसमें आ जाएगा, पक्षांतर जाएगा, तो एक बटे क्या जाएगा, कोसेक थीटा। ठीक है, ये गुणे वाली कोसेक थीटा गुणे में था तो इधर एक के बटे में आ जाएगा, कोसेक थीटा हो जाएगा। और अगर कोसेक थीटा को इधर रखें, ये कोसेक थीटा को इधर रखे तो साइन थीटा बटे में चला जाएगा, एक बटे साइन थीटा। तो इस प्रकार दो संबंध होते हैं, साइन थीटा का होता है एक बटे कोसेक थीटा, कोसेक थीटा का होता है एक बटे साइन थीटा। ठीक है, कोस थीटा को यहीं पर रखते हैं तो कोस थीटा बराबर क्या जाएगा, एक बटे सेक थीटा। और अगर सेक थीटा को यहीं पर रखेंगे तो क्या जाएगा, एक बटे कोस थीटा। ठीक है, इसी प्रकार यहाँ पे टेन थीटा, टेन थीटा को यहीं पर रखेंगे, ये टेन थीटा, तो क्या जाएगा, एक बटे कोट थीटा। और अगर कोट थीटा को यहीं पर रखेंगे तो एक बटे क्या हो जाएगा, टेन थीटा। ठीक है, तो ये जो तीन तो ये और दो दो इनके यानी छः ही है, तो नौ संबंध ये हो जाते हैं। इसके अलावा दो बहुत ही इंपॉर्टेंट संबंध है तो वो भी हम लिख लेते हैं। यहाँ तक तो आ गया होगा समझ में, साइन कोसेक का गुणनफल एक, कोस सेक का गुणनफल एक, टेन और कोट का गुणनफल एक। ठीक है, साइन का क्या होता है, साइन को यहीं पर रखा तो कोसेक बटे में चला गया एक बटे कोसेक थीटा, कोसेक थीटा को यहीं पर रखा तो एक बटे साइन थीटा हो गया, कोस थीटा को यहीं पर रखा तो एक बटे कोस थीटा यहीं पर रखा तो एक बटे सेक थीटा, सेक थीटा को यहीं पर रखा तो एक बटे कोस थीटा, टेन थीटा को यहीं पर रखा तो एक बटे cot tan theta, so cot theta और कोट थीटा को यहीं पर रखा तो एक बटे टेन थीटा। ठीक है, इसके अलावा दो बहुत महत्वपूर्ण जो संबंध है, एक तो होता है चौथे का, चौथा होता है इसका संबंध जैसे मान लिया जाए कि टेन थीटा का। ठीक है, टेन थीटा बहुत इंपॉर्टेंट है। टेन का साइन और कोस में जो संबंध होता है, साइन ऊपर रहता है बटे कोस थीटा रहता है। ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट, इनका इसका यूज बहुत ज़्यादा होता है। और पांचवा जो होता है कोट थीटा, कोट थीटा इसी का उल्टा होता है, टेन का उल्टा क्या होता है, कोट थीटा होता है, तो कोस ऊपर चला जाएगा यानी कोस थीटा बटे साइन थीटा। ठीक है, अभी तक जो हमने अनुपात और संबंध पढ़े, हम इसको इस चार्ट के द्वारा भी हम आसानी से समझ सकते हैं। ये एक तरह से ट्रिक है, आपको सवालों में यूज करते समय अगर बार बार उसको देखने की जरूरत नहीं, अगर आपको ये चार्ट याद है तो इससे आप आसानी से इसको मान या अनुपात या संबंध आप आसानी से लिख सकते हो। जैसे, जैसे क्या होता है, लाल बटे कक्का, मैंने फिर सबसे पहले बताया था त्रिकोणमिति अनुपात लिखने के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक है लाल बटे कक्का। तो ये लाल बटे कक्का यानी एल ए एल दूर दूर लिख दिया, के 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 ए ये दूर दूर लिख दिया। तो सबसे पहले छह त्रिकोणमिति अनुपात होते हैं, sine theta, cos theta, tan theta, ये तीन को ऊपर लिख लिया हमने, और कोसेक थीटा, सेक थीटा और कोट थीटा ये तीन नीचे लिख दिए। अब जैसे अनुपात अगर हम निकाल रहे हैं तो अनुपात क्या होता है, जैसे साइन के नीचे ऊपर वाले का नीचे से ऊपर से नीचे देखना है और नीचे वाले का नीचे से ऊपर देखना है, ये आपको ध्यान रखना है। एरो मार्क्स बना दिया मैंने। ठीक है, साइन का क्या होता है, लंब बटे कर्ण, तो ये लंब बटे कर्ण हो जाएगा। कोस का क्या होता है, आधार बटे कर्ण। टेन का क्या होता है, लंब बटे आधार। जबकि ये कोसेक के अनुपात क्या हो जाएंगे, कोसेक का हो जाएगा कर्ण बटे लंब, नीचे से ऊपर देखना है, नीचे वाले के नीचे से ऊपर, ऊपर वाले का ऊपर से नीचे देखना है आपको। ठीक है, सेक थीटा क्या हो जाएगा, कर्ण बटे आधार, और कोट थीटा क्या हो जाएगा, आधार बटे लंब हो जाएगा। इसी प्रकार ये इनके संबंध भी हो जाएगा कि संबंध कैसे हो जाएगा कि इन दोनों के बीच में क्या होता है, एक, ये एक का संबंध होता है, इन दोनों के बीच में भी एक का संबंध होता है, और इन दोनों के बीच में भी एक का संबंध होता है, ये ध्यान रखना। यानी साइन और कोसेक दोनों का गुणनफल क्या होता है एक, कोस और सेक दोनों का गुणनफल क्या होता है एक, टेन और कोट दोनों का गुणनफल क्या होता है एक। इसके अलावा अनुपात जो हमने निकाले थे वो ये साइन थीटा के बराबर क्या होता है एक बटे कोसेक थीटा, जबकि कोसेक थीटा बराबर क्या होता है एक बटे साइन थीटा, ये हो जाएगा।
कोस थीटा बराबर क्या होता है, एक बटे सेक थीटा, और सेक थीटा बराबर क्या होता है, एक बटे कोस थीटा। इससे भी आसानी से याद रख सकते हो। टेन थीटा क्या होता है, एक बटे कोट थीटा, और कोट थीटा क्या होता है, एक बटे टेन थीटा होता है। ये आप आसानी से याद रख सकते हो, ठीक है। तो ये इस चार्ट के द्वारा आप आसानी से त्रिकोणमिति अनुपात और त्रिकोणमितीय संबंध आसानी से याद रख सकते हो। बस कल ये लाल बटे कक्का और ये छह अनुपात लिखकर आप आसानी से यहाँ तक के सारे सूत्र आप याद रख सकते हो। अब आती है बहुत ही महत्वपूर्ण है सर्वसमिकाएं। सर्वसमिकाएं बहुत ही महत्वपूर्ण है और याद रखना थोड़ा सा इसमें कठिन रहता है, लेकिन एक ट्रिक के माध्यम से आप इसको आसानी से याद रख सकते हो और वो हम समझते हैं सर्वसमिकाएं, और इलेवंथ और ट्वेल्थ के हिसाब से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आती है त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाएं। त्रिकोणमितीय सर्वसमिका में जो तीन महत्वपूर्ण जो सर्वसमिका है उनको हम एक ट्रिक के माध्यम से हम याद रख सकते हैं। अभी हम यहाँ पे सर्वसमिकाएं हम याद मतलब कि याद रखने की ट्रिक के बारे में हम समझ रहे हैं, इनको सोल्व करना हम नेक्स्ट वीडियो में हम समझ सकते हैं, समझेंगे, है ना, ठीक है। तो देखो इसको सोल्व करते हैं। इस ट्रिक को ध्यान ध्यान से समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसको आप आसानी से इन सर्वसमिकाओं को आसानी से याद रख सकते हो कि जो पहली जो सर्वसमिका होती है वो होती है साइन कोस की जोड़ी नंबर वन, यानी साइन और कोस आ रहा है, देखो साइन थीटा और कोस थीटा, इनकी जोड़ी क्या होती है, नंबर वन होती है। Sine theta plus cos theta बराबर क्या होता है, एक, यानी अब ध्यान रखना सर्वसमिका है तो इनके ऊपर स्क्वायर लगाना हमें, साइन का वर्ग कोस का वर्ग बराबर क्या हो जाएगा, एक, एक का वर्ग क्या होता है, एक ही होता है, इसलिए इसके ऊपर वर्ग नहीं लगाता है, लगाते हैं। तो पहली जो जो इक्वेशन है सर्वसमिका है उसको याद रखने की टेक्निक क्या है, साइन और कोस की जोड़ी, जोड़ी का मतलब दोनों को जोड़ना है, बराबर क्या है, नंबर वन है, यानी नंबर वन है, यानी वन लिखना है हमें, ठीक है। साइन कोस की जोड़ी नंबर वन, ये पहली सर्वसमिका याद रखने की ट्रिक है, साइन कोस की जोड़ी नंबर वन, ठीक है। दूसरी जो सर्वसमिका है उसकी टेक्निक है कि एक रोटी सेक, यहाँ पे देखो टेन आ रहा है उसके बाद, तो टेन को हम क्या पढ़ेंगे, रोटी पढ़ेंगे, टेन को क्या पढ़ेंगे, रोटी। तो ये, ये आपको एक दूसरी ट्रिक याद रखना है कि एक रोटी यानी टेन थीटा, सेक, सेक मतलब बराबर क्या जाएगा, सेक, ठीक है, सेक थीटा। तो यहाँ पे स्क्वायर लगाना हमें, थीटा के ऊपर स्क्वायर लगेगा, एक का स्क्वायर क्या था, एक ही होता है, इसके ऊपर नहीं लगाते, तो एक रोटी सेक। ये दूसरी सर्वसमिका याद रखने की तकनीक हो जाएगी, टेक्निक हो जाएगी कि एक रोटी सेक, ठीक है। तीसरी जो सर्वसमिका है उसको याद रखने की जो या, याद रखने की देखो किसे याद रख सकते हैं हम तीसरी सर्वसमिका को, तो साइन हो गया, कोस हो गया, टेन हो गया, अब क्या आ रहा है, कोट आ रहा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक कोट, कोट को क्या पढ़ेंगे, देखो सीओ उपसर्ग लग गया, यानी को उपसर्ग लग गया, तो एक कोरी रोटी, टेन को तो क्या पढ़ा था हमने, रोटी पढ़ा था ओनली, और कोट को क्या पढ़ेंगे हम, कोरी रोटी, कोरी रोटी, और सेक को, कोसेक को क्या पढ़ेंगे, कोसेक, कोसेक थीटा, ठीक है, एक कोरी रोटी कोसेक, ठीक है। ये तीसरी सर्वसमिका याद रखने की टेक्निक हो जाएगी कि एक कोरी रोटी कोसेक, ठीक है। तो पहले ये कि याद रखने का याद तरीका क्या है कि साइन कोस की जोड़ी नंबर वन, दूसरे को याद रखने का तरीका एक को रोटी सेक, एक रोटी सेक, और तीसरी क्या हो जाएगी, एक कोरी रोटी कोसेक, ठीक है। एलएचएस के बराबर इधर एलएचएस में जो है दो पद दो पद रहेंगे और आरएचएस में एक रहेगा। ये देखो तीनों सर्वसमिकाओं में ये ध्यान रखना है। एलएचएस में जो दो पद रहेंगे उनके बीच में क्या रहेगा, प्लस का चिन्ह रहेगा, हमेशा ये ध्यान रखना है। तीनों सर्वसमिका मेन ये बेस है सर्वसमिकाओं का, तीन सर्वसमिका है, इनको हम प्रूव करना, ज्यामिति विधि से हल करना भी हम नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे। तो साइन कोस की जोड़ी नंबर वन, एक रोटी सेक और एक कोरी रोटी कोसेक। अब इन जो तीन जो सर्वसमिका है मेन, ये इनसे हम दो दो सर्वसमिका और बना सकते हैं। जैसे इस फर्स्ट वाली सर्वसमिका से हम दो दो सर्वसमिका बनाते हैं। जैसे साइन स्क्वायर को हम यही पर रखेंगे, पक्षांतर करना आपको आता ही है। तो साइन स्क्वायर को अगर मैंने यही रखा तो ये कोस स्क्वायर इसमें प्लस में, तो बराबर से उधर एक है, बराबर के एक के माइनस में क्या आ जाएगा, कोस स्क्वायर आ जाएगा। तो जो प्लस में है वो किसमें आ जाएगा, माइनस माइनस में, ठीक है। इसी प्रकार इससे भी दूसरी सर्वसमिका बन सकती है। अगर कोस स्क्वायर को यही पर रखते हैं, कोस स्क्वायर तो एक तो बराबर से इधर है ही है, ये साइन स्क्वायर प्लस में इधर लेंगे इसमें आ जाएगा माइनस साइन स्क्वायर ठीक है। इसी प्रकार दूसरे की दूसरी इक्वेशन जो है उससे भी हम दो सर्वसमिकाएं बना सकते हैं। अगर हम एक को इधर ही रखते हैं तो टेन स्क्वायर इधर माइनस में आ जाएगा, यानी sec square theta minus tan square theta, ठीक है। और अगर दूसरी सर्वसमिका अगर टेन स्क्वायर को यहीं पर रखा तो क्या आ जाएगा, ये एक इधर माइनस में आ जाएगा, यानी सेक स्क्वायर माइनस एक आ जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार इससे भी बना सकते हैं हम कि एक को यहीं पर रखा तो कोट स्क्वायर माइनस में आ जाएगा, यानी cosec square theta minus cot square theta, ठीक है, ठीक है। उसके बाद अगर हम कोट स्क्वायर को यहीं पर रखते हैं, ये कोट स्क्वायर को यहीं पर रखा तो एक इधर माइनस में आ जाएगा, यानी कोसेक स्क्वायर थीटा माइनस एक, ठीक है। तो इस प्रकार इन जो तीन जो मेन सर्वसमिकाएं थी, ये वाली फर्स्ट वाली, ये सेकंड वाली और ये थर्ड वाली, इनसे हमने दो दो सर्वसमिकाएं और बना ली, ठीक है, दो दो सर्वसमिकाएं और बना ली हमने, ठीक है। तो मेन जो ट्रिक है वो आपको याद रखना है कि साइन कोस की जोड़ी नंबर वन, ठीक है। तो अगर देखो बहुत सी बार ऑब्जेक्टिव में ये दिया रहता है वन माइनस कोस स्क्वायर यानी वन माइनस कोस स्क्वायर दे दिया, अगर आपको ये ट्रिक याद है कि साइन कोस की जोड़ी नंबर वन होती है तो कोस आ गया, वन आ गया, मतलब क्या नहीं आया, साइन नहीं आया, तो साइन स्क्वायर थीटा इसका मान होगा, ठीक है। इसी प्रकार ये दिया रहता है one minus sine square theta, तो वन वन आ गया, साइन स्क्वायर थीटा आ गया, तो साइन कोस की जोड़ी नंबर वन होती है, यानी कोस नहीं आया तो कोस स्क्वायर थीटा हो गया। इसी प्रकार इससे भी याद रख सकते हो, एक रोटी सेक, यानी सेक आ गया, रोटी आ गई, दोनों आ गई, मतलब क्या नहीं आया, एक नहीं आया, ठीक है, तो एक इसका आंसर होगा, ठीक है। या फिर सेक आ गया, एक आ गया, तो क्या नहीं आया, रोटी नहीं आई, ठीक है। अब इसी प्रकार इससे भी याद रख सकते हो कि एक कोरी रोटी कोसेक होता है, एक कोरी रोटी कोसेक होता है, तो कोसेक और रोटी कोरी रोटी आ गई, इसका मतलब क्या नहीं आया, एक नहीं आया। तो ये आपको आसानी से आप इसको ऑब्जेक्टिव को आप आसानी से सोल्व कर सकते हो, है ना। कोसेक आ गया, एक आ गया, मतलब कोरी रोटी नहीं आई, तो यानी कोट नहीं आया, तो कोट स्क्वायर आ गया इसका मान, ठीक है। तो ये तो सर्वसमिका याद रखने की टेक्निक है, तो ये आप भी अपने हिसाब से बना सकते हो, ट्रिक बना सकते हो, उससे आप आसानी से याद रख सकते हो, ठीक है। अब आते हैं देखो इसको अंडर रूट के रूप में भी इन सर्वसमिकाओं को लिखा जा सकता है। एल एच एस में या दोनों पक्षों में किसी एक पक्ष में अगर एक सिंगल पद होता है और उसके ऊपर स्क्वायर है तो इसको स्क्वायर को हम हटा सकते हैं। कैसे, जैसे यहाँ पे फर्स्ट जो सर्वसमिका है इसका फर्स्ट पार्ट है साइन स्क्वायर थीटा बराबर क्या है, वन माइनस कोस स्क्वायर है, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, स्क्वायर हटाएंगे तो इधर अंडर रूट लग जाएगा। इसी प्रकार सेकंड में भी कोस स्क्वायर थीटा यहाँ पे स्क्वायर हटाएंगे तो यहाँ पे अंडर रूट लग जाएगा। कैसे, तो देखो साइन थीटा को अगर हम यहाँ पे लिखेंगे स्क्वायर हटाएंगे तो साइन थीटा हो जाएगा, स्क्वायर हटाए तो इधर क्या लग जाएगा, बराबर से इधर अंडर रूट लग जाएगा। अंडर रूट के अंदर क्या आएगा, one minus cos square theta, ठीक है। और अगर कोस थीटा को लिखेंगे तो ये पे स्क्वायर हट जाएगा, इधर अंडर रूट आ जाएगा, a one minus sine square theta हो जाएगा, ठीक है। इसी, इसी प्रकार देखो ये सेकंड जो सर्वसमिका है उसमें बराबर से इधर जो सिंगल पद है ये साइन स्क्वायर थीटा है, तो इधर स्क्वायर हटाएंगे तो इधर अंडर रूट का चिन्ह लग जाएगा, तो यहाँ से भी हम बना सकते हैं।
ठीक है, तो यहाँ से कैसे ये स्क्वायर हटाएगा तो इधर अंडर रूट का चिन्ह लग जाएगा, अंडर रूट के अंदर क्या आ जाएगा one plus tan square theta बराबर इधर क्या बचेगा सेक थीटा बचेगा। ठीक है, इसी प्रकार यहाँ पे टेन थीटा है तो टेन थीटा को हमने ये प्रकार ये स्क्वायर हटाएंगे तो इधर अंडर रूट का चिन्ह लग जाएगा, अंडर रूट के अंदर क्या आ जाएगा सेक स्क्वायर थीटा माइनस एक हो जाएगा। ठीक है, इसके ऊपर नहीं, इसके वन है तो वन के ऊपर तो स्क्वायर हटा इस, इसकी नहीं बनेगी ना, तो यहाँ से बन जाएगी कि टेन थीटा बराबर क्या हो जाएगा अंडर रूट के चिन्ह लग जाएगा सेक स्क्वायर थीटा माइनस एक हो जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार यहाँ पे भी है सिंगल पद है बराबर से इधर है ना कोसेक स्क्वायर थीटा है, तो यहाँ से स्क्वायर हटेगा तो इधर अंडर रूट का चिन्ह लग जाएगा, तो एक प्लस कोट स्क्वायर थीटा बराबर क्या जाएगा कोसेक थीटा। ठीक है, फिर इसके बाद यहाँ पे भी हो जाएगा है ना, यहाँ पे भी कोट थीटा को स्क्वायर हटाएंगे हम, कोट थीटा बराबर अंडर रूट के अंदर कोसेक स्क्वायर थीटा माइनस एक। अब जब भी ऑब्जेक्टिव में अंडर रूट पूछा जाता है इसका मतलब कि अंडर रूट तो लग गया तो जो इसका मान होगा उसके ऊपर स्क्वायर नहीं लगेगा, ये ध्यान रखना है। जैसे बहुत सी बार ऑब्जेक्टिव में ये दिया जाता है अंडर रूट के अंदर one minus cos square theta. अब हमें ट्रिक पता है कि साइन कोस की जोड़ी नंबर वन होती है, तो वन आ गया कोस आ गया मतलब साइन नहीं आया तो साइन थीटा आ जाएगा। अब इस साइन थीटा के ऊपर स्क्वायर लगा है या नहीं लगा है, तो जब अंडर रूट का चिन्ह नजर आ रहा है तो स्क्वायर नहीं लगाना है, और अंडर रूट नहीं है तो स्क्वायर लगाना है। ठीक है, ये, ये भी पूछ सकते हैं ऑब्जेक्टिव में, ये भी पूछ सकते हैं। तो जब अंडर रूट नहीं आ रहा है इसका मतलब साइन स्क्वायर थीटा का मान है ये, और जब अंडर रूट आ रहा है उसके ऊपर तो इसका मतलब साइन थीटा का मान है। ठीक है, इसी प्रकार इसमें देखो one minus sine square theta, तो वन आ गया साइन स्क्वायर आ गया मतलब कोस नहीं आया तो कोस स्क्वायर थीटा होगा, और अंडर रूट नहीं लग रहा है इसलिए कोस स्क्वायर थीटा होगा, और जब अंडर रूट लगता है तो कोस थीटा होगा ओनली। ठीक है, इसी प्रकार यहाँ पे भी हो जाएगा कि एक रोटी सेक यानी एक प्लस टेन स्क्वायर थीटा बराबर सेक स्क्वायर थीटा होता है, तो जब एक प्लस टेन स्क्वायर थीटा है इसका मतलब तो क्या होगा सेक स्क्वायर थीटा होगा, क्योंकि अंडर रूट नहीं लग रहा है। और जब अंडर रूट लग रहा है कि एक प्लस टेन स्क्वायर थीटा के ऊपर अंडर रूट लग रहा है इसका मतलब किसका होगा, सेक थीटा का होगा। ठीक है, इसी प्रकार टेन स्क्वायर थीटा और सेक स्क्वायर थीटा माइनस एक होता है। ठीक है, तो टेन स्क्वायर थीटा अगर सेक स्क्वायर थीटा माइनस एक है तो इसका मतलब अंडर रूट नहीं लग रहा तो टेन स्क्वायर थीटा, और जब अंडर रूट लग जाए सेक स्क्वायर थीटा माइनस एक के ऊपर अंडर रूट लग गया इसका मतलब ओनली टेन थीटा का होगा। इसी प्रकार इससे हम समझ सकते हैं। तो ये हमने त्रिकोणमिति अनुपात और त्रिकोणमिति संबंध और त्रिकोणमिति सर्वसमिकाओं के बारे में हमने इस वीडियो में समझा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इन्हीं के ऊपर पूरी त्रिकोणमिति आधारित है, तो इनको आप अच्छे से कंप्लीट करें, इनको ट्रिक के माध्यम से आप याद रखिए तो जल्दी याद हो जाएगी, वरना आप रटोगे तो इसको पॉसिबल ही नहीं है कि इनको याद रख सको। तो ट्रिक के माध्यम से आपको इनको याद रखना पड़ेगा। ये मैंने आपको ट्रिक बताई, आपको अगर अच्छी लगी है तो उसको वीडियो को जरूर लाइक करें और शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। नेक्स्ट वीडियो में हम त्रिकोणमिति सारणी बनाना सीखेंगे और त्रिकोणमिति के वैसे तो बहुत सारे फार्मूले हैं, आगे हम पूरक कोणों के बारे में और त्रिकोणमिति चतुर्थांश के बारे में भी हम पढ़ेंगे। धन्यवाद।